वेलम टू मैं चेनल दोस्तो आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ रेकर अगर क्सिभी रिजन्स के वज़े से अपना कैशीफाइ अकाउंट डिलेट करना है तो कैसे डिलेट करना है और उसका क्या प्रोसेस है। की इस वीडियो में हम बात करने वाले है तो वीडियो आपको एन तक देखना है बिने स्किप किये और अगर आप चैनल पे नूँ हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकॉन जरूर दबाईए ताकि यह सी इनफर्मिटिव वीडियो सबसे पहले आप देख सको दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक जीमेल के त्रू आप अपना कैशिफार अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं क्लोज कर सकते हैं तो स्टैब बैस्टैब आपको देखना है मैं आपको बताता हूँ सब सबसे पहले आपको अपने मुबाइल में जीमेल ओपन कर लेना है दोस्तो और जीमेल ओपन करने के बाद आपको यहां पे कमपोज इमेल दिखाई दे रहा है उस पे क्लिक कर रहा है अब यहां आपको क्या लिखना है और कैसे लिखना है यह मैं आपको बता रहा हूँ सबस लिखना है और सरनेम के साथ लिखना है उसके बाद आपको स्पेस देना है और अपना कॉंटेक्ट नंबर लिखना है कॉंटेक्ट नंबर दोस्तो आपको अपना रिजिस्टर नंबर लिखना है जो आपके फोन में अभी फिलाल है नंबर वोही लिखना है कोई दूसरा नंब नहीं लिखना उसके बाद आपको यहां पे space देना है और request लिखना है request में मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आपको English नहीं आती है तो आप Hindi में लिख सकते हो कोई दिक्कत नहीं होगी या फिर अगर आप मेरा copy करके लिखना चाहते हो तो वो भी चलेगा जैसे कि मैंने यहां लिखा है please delete my cashify account सिर्फ इतना ही लिखना है आपको उसके बाद आपको यहां subject का option दिखाई दे रहा होगा तो subject में आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है मेरा copy करके लिख सकते हो जैसे कि मैंने यहां पे लिखा है cashify account delete request इतना ही लिखना है उसके बाद यहां पे gmail id का option दिखाई दे रहा होगा आपको तो आपको official website पे जाना है cashify की वहां से आपको gmail id copy paste करना है और इधर पे आपको copy करना है और उसके बाद दोस्तों send कर देना है लेकिन send करने से पहले आपको यह ध्यान करना है अपने email में कहीं spelling mistake तो नहीं है वरना आपकी request accept नहीं होगी और आपका account delete नहीं होगा जब आप send कर देते हो तो आपको 10-15 minute में confirmation email आजाएगा cashify की तरफ से कि आपका account जो है cashify आगा वो delete हो जाएगा 48 गंटे में तो दोस्तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया है कैसे आपको अपने mobile से घर बैठे एक Gmail के तरफ अपना cashify account delete करना है वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो like कीजिए comment कीजिए और अगर आपको इसी से related किसी topic पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हो या फिर मेरे Instagram पे DM कर सकते हो link description box में दोस्तो चैनल को subscribe करते वह जाएए आज की लिए इतना ही है जल्द मिलेंगे अब ये वीडियो में new topic के साथ ओके भाई guys take care